हलो गाईज आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल नेहास किचन एंड क्रैवलाउन बजट में तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इंस्टेंट दोसा की रेसिपी और उसके साथ खाने वाली ये जो चटनी है उसकी भी रेसिपी तो सुबह के भागदोण में हमेशा ये प्रॉब्लम होती है कि ऐसा क्या बनाया जाए जो जटपट से भी बन जाए और घर में सबको बहुत ही पसंद आए तो इस रेसिपी के सारी सिक्रिट जाने के लिए है आप ये रेसिपी आंड तक जरूर देखेगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को प्रेस करना बिलको न भुलें तो सबसे पहले आप एक बाउल में ले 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 एक कप रवा तो बहुत ही फाइन रवा मैंने यहां पर नहीं लिया है थोड़ा सा दरदरा जो रवा होता है मैंने वो यहां पर यूस किया है और एक दूसरे बाउल में आप ले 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 आधा कप पोहा तो पहले हमें रवा औ एक पानी अच्छे से धोलिया ताकि उसमें से जो भी डस्ट हो निकल जाए और उस्में फिर इसमे बहुत थोड़ा सा पानी डालना है ताकि जो रवा है वो बस बभाइब कर देब कर देख सोगों जाकर हो जाए बहुत ज़ादा पानी आप यहाँ पर मच अपने नंटने घो पोहा के साथ, पोहा में भी आप उतना ही पानी डाले कि सिर्फ वो पोहा उसमें डूप जाए, तो दोनु चीजों को हमें 15-20 मिनट तक भीगा की रखना है, और जब तक यह भीग रहा है हम कर लेते हैं चटनी की तेयारी, तो उसके लिए आधा कप यहां पर फुटाना जिसे 3-4 चमस तेल, और तेल जिब गरम हो जाए आप उसमें डाल दीजिए 3-4 खड़ी सुखी लाल मिर्च, अगर आपको तीखा बहुत पसंद है मेरे जैसे तो आप यहां पर पास से 6 लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, और मिर्ची डालने के एक मिनट बाद मैंने यहां पर डाल द और उसके बाद डाल दें आप बारी कटा हुआ टमाटर, तो टमाटर जीतने रस वाले होंगे चटनी का टेस्ट उतने ही अच्छा हैगा, यह चटनी आप दोसा और एडली के साथ भी बना कर खा सकते हैं, और टमाटर डालने के बाद हमें इसमें डाल देना एक चमच नमक या आपके स्वात के अनुसार, ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से गल भी जाएं, तो मेरे चैनल पे आने वाली डिलिशेस रेसिपीज और यूरोप लंडर में देखने के लिए क्या क्या है यह जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आगल को प् अब तक यहां पर टमाटर को पकाना है रभी से पीसना है तो पीसने के पहले हम इसे ठंडा कर लेते हैं तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लिया है ताकि जल्दी जल्दी चटनी बन जाए तो इस साइट जो हमने रवा और पोह भीगा के रखा तो अच्छे से भीग चुका है इसने अच्छे से पानी जो है अबसौब कर लिया है तो इसे हमें दोनों को एकसाथ अच्छे से मिक्स कर लेना है तो सुवह अगर आपके पास इतना टाइम डिनीं है कि अप इस इस पिगा सकें तो आप इसे रात माब्रीगा कर फ्रीज में भी रख सकते ताकि आप सुबह इसे जल्दी से ग्राइंड कर लें तो यहां पर मैंने आधा कटूरी इसमें दगी भी डाल दिया है तो यह तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करके हमें इसका एक फाइं पेस्ट बना लेना है तो इसमें आप इस वक्त पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा आप इसे ऐसे ही अच्छे से मिक्सर में ग्राइंड कर लें तो हमारी गर में तो यह जो रेसिपी है यह हफ्ते में एक बार तो जरूर बनती है क्योंकि यह हमारी गर में सबको बहुत पसंद है तो यहाँ पर देखिए यह ऐसा आपको एक पाइन अच्छा सा पेस्ट बना लेना है तो अगर आपको सुबे बहुत ही जादा हटबड़ी होती है आपके बास इथना भी टाइम नहीं है कि आप सोग करें और फिर इसे ग्राइंड करें तो आप रात में इसे ग्राइंड करके फ्रीज में भी रख सकते हैं आप उसमें बस नमक मत मिलाएगा तो यह दिखे अगर यहाँ पर आपको लगता है कि आपका जो बैटर है वो बहुत इकाड़ा है तो आप थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं पर इसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं दोसा बैटर के जैसे ही है और फाइनली मैंने इसमें डाल दिया है एक चमच नमक या आपकी स्वात के अनुसार और फिर मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मज खाने वाला सोडा, तो जिस वक्त आपको दोसा बनाना है आप उसी वक्त उसमें सोडा डालिएगा, जो सोडा है वो दही या फिर लेमन के साथ बहुत अच्छा रियक्ट करते हैं, तो अगर आपने मेरी केक की रेसिपी करती हूं, तो उसमें मैं यही ट्रिक यूज करती हूं, और जो चटनी का टमाटर है, वो भी ठंडा हो चुका है, तो जटपट से बना लेते हैं चटनी, तो इसे मैं डाल दी हूं एक मिक्सर जार में, तो इसका हमें एक फाइन पेस्ट बनाना है, तो पहले आप इसमें पा पानी डाल कर इसे अच्छा एक फाइन पेस्ट बना ले, तो यह बन गई है अच्छे से एक फाइन पेस्ट, अगर आपको थोड़ा से दरदरा चटनी पसंद है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, तो इसे देना है अब एक तड़का, तो मैंने एक छोटी सी जो तड़के वाली अच्छोती उसमें डाला है तेल और आधा चम्मच राई, एक इसमें खड़ी लाग मिर्च डाली, आप चाहे तो दोर भी डाल सकते हैं, और उसके बाद उसमें आप डाल दी थोड़ा सा हींग, तो जो सरसो के दारे हैं वो अच्छे से चटक जाए तब आप उसमें डाल द अब देली किस बात किया भी हमें बनाना है जल्दी जल्दी दोसा तो आप नौन स्टिक एक पैन लीजिए उसे रखें मीडियम प्लेम में और जब वो गरम हो जाए तब आप उसमें डाल ये बैटर कुछ इस तरीके से तो बैटर डालने के बाद आप इसे दो मिनट के अच्छे से पकाना है तो मैंने थोड़ा सा इसमें डाला है आप चाहे तो टेल भी डाल सकते है ये जो दोसा है ये दूसरे साइड से भी बनकर बेलकुल तयाद है और अभे च़गपक से हमें घानई क्योंकि बहुत जादा भूख लग चुकी है तो मेरे घर में तो ये बह अपने घर में बना कर जरूर देखिएगा और मुझे लाइक या कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी और मेरे आने वाले ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपीज और यूरोप और लंडन के गुमने वाली जगह देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्र करना और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भुलें